लेकिन जब कांशिरा मैदाने जंग में आये तब मैंने उनका बिलकुल अनुकरन किया गाव गाव जाने लगा वैसे तो मैं जब आरपी आये वाले थोड़े से गड़बड हो गए कमजोर हो गए तो दलीत प्यान्थर आया घर में नहीं बेठे यरसी में या कुलर में आराम नहीं किया इधर माया ओधी मुख्य मंत्री बनती है और वो आंधरप्रदेश करना टक और तामिनाडू में जाए तो साथ जैभी मैं हूँ इंजिनेर स्नेहा और आप देख रहे है दथींग आज हम ऐसे शक से बात करने वाले हैं जिन्होंने समाज को एक ऐसा साहित दिया है जिस साहित्य में बहुजन अंदोलन की कई परिभाशाय करीब कई पहलू उस साहित्य के माध्यम से समाज तक पहुचे हैं खास तोर पर यहां बताया जाए तो बहुजन अंदोलन का निर्मान करने वाले आधुनलिक भारत की महनायक बहुजन नायक मानुवर कांचिराम सहब के जीवन से संबंदित काफी सारे किताबे उन्होंने लिखी है तो आज हमारे साथ वाई यार मेश राम सर है जिरोंने काफी सारे साहित जो है मानुवर कांचिराम सहब से संबंदित लिखा है तो ऐसे में बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका जयभीम जयभीम, जयभीम, जयभीम तो सबसे पहले सर आप हमारे दर्शकों को यह बताईए या फिर हम ले ऐसा जानना चाहते हैं कि डॉक्टर बाबा सहाब अम्मेट करने समपूर जीवन में कई किताबे लिखी हैं। उनके सारे भाषन भी किताबों के माध्यम से समाज के सामने हैं। और ऐसे में इतनी किताबे होने के बावजुद, इतना साहित आज समाज के अंदर निर्मान है। उसके बावजुद आपको किताब लिखने की जरूरत क्यों महसूस हुई क्या सोच कर आपने किताबे लिखी है हाँ इसलिए लिखे है बाबा साहब ने जो बाते लिखे है विद्वत्ता पुर्ण बड़े बड़े गरंत लिखे है लेकिन उन गरंतों की विचार धारा समाज में सही माने में अगर एक्जुकीट करने का अगर किसी नेता ने काम किया किसी विद्वान आद्मी ने काम किया वो सिर्फ और सिर्फ कांशिराम साहब थे और जहां तक मेरा मानना है बाबा साहब के बात बाबा साहब के मुहमेंट में बहुत से बड़े बड़े नेता थे समर्पित नेता भी थे लेकिन किसी के भी दिमाग में ये बात नहीं आई कि बाबा साहब की समतावादी विचारधारा को हम समाज में प्रस्तापित कर सकते है राजकारन के मान से हम सत्ताधारी बन सकते हैं अगर गांधिवादी और मनुवादी विचारधारा जो की विशमता की है वो अगर इलेक्षन के माध्यम से कामयाब हो सकती है उनकी सरकारे बन सकती है तो हमारी समतावादी विचारधारा की सरकारे क्यों नहीं बन सकती? इसका कारण ऐसा है। कम से कम वो मेरे विचारों का देहातों में जाके लोगों में प्रचार करें। मुझे लगा कि बाबा साब उस जमाने के जो इक्के दुक्की मासर थे उनके बारे में वो आश्यावादी थे तो अभी तो हजारों और सेकुल सिख चका है हमारे खड़े पड़े में हाई स्कुल में कालेजों में हम क्यों नहीं कर सकते तो मैंने उसी समय से ये बात क्याल में कि अब मैं आर्पियाए में भी कुछ दिन काम किया लेकिन वहां की सिथील्टा मुझे पसंद नहीं आई मैं भी फिर प्रचार करना छोड़ दिया लेकिन जब कांशिरा मैदाने जंग में आये तब मैंने उनका बिलकुल अनुकरन किया गाव गाव जाने लगा वैसे तो मैं उनको पहली बार पहली बार लाखांदुर में मैं नाम सुना था उनका कांशिरा मुक्ताब का लेकिन मुझे उस समय लगा कि मैं लाखांदुर में यकोडी में उरुषके पहले मुंडरी हाय स्कूल में था तो जब नेताओं की नागपुर में सभाय होतीती तो मैं मोटार से ट्रेंज से उनकी सभा सम्मेलन सुनने जाता था क्यों इसलिए जाता था कि बाबा साहब के बाद में ये बड़ी बड़ी लीडर, बड़ी बड़ी कारे करता उनके मिशन को आगे ली जाते है. कि दादा साहे गायक वार से लेकर एड़ोकेट आवडे साहब दाता रूपोते साहब बाजिराव कामडे साहब किसी ने भी मुझे पर प्रभाव नहीं डाला मन से उनके प्रति मुझे उतना कोई उत्सा नहीं लगा उसके बाद 74-75 में जब RPI वाले थोड़े से गड़बड हो गए कमजोर हो गए तो दलीत पैंथर आया दलीत पैंथर का राजा ढाले के भासन सुनने के लिए मैं नागपूर में गया धनवटे रंगा मंदिर में उसका भासन सुना बाशन तो तीखा था लेकिन जो उसकी जीवन सहली थी उससे देखे मुझे प्रभावित नहीं लगा मालूम नहीं कि उसके बारे में मुझे कोई उस्सा नहीं लगा ऐसा लगा कि 2000 साल में ये भी वही से ही चली जाएंगे लिए है तो उसके बाद आप बहुजन समाज पर्टी के ही के भी जब स्थापना हुई तब भी आप मौझूद रहें तो ऐसे में कांशी राम सहाब का आपके साथ कितना संपर्क आया और कोई किस्सा अगर आपके पास होता हाँ जरूर देखिए कांशी राम सहाब का मेरा ख्याल है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो कांशी राम सहाब के बारे में मैं लाखांदूर में सुना तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे राजा धाले आए नाम देव धुसार आए ये जी पवार आए वह ऐसे करांतिकारक बोलेंगे दो चार दिन में चले जाए दो चार साल में च चले गया लाखांदूर में था उस समय लाखांदूर से गया और पहली जो कुर्चिया रही थी धनवटे रंगमदे उसमें जाकर के मैं बैट गया सुनने के लिए जब कांशी राम सहाब आए स्टेज पर बैठे वो स्टेज का संचालन चंदा कामड़े कर रही थी वो खोबरागड़े ने ये गीत गाया हार्मोनियम पर वो गीत ऐसा था उद्धरली कोटी कोड़े भिमा तुझा जन्न मा मुड़ी ये गीत ने हार्मोनियम पर तबला बगरे वादन नहीं था तो उसने पुरा याने अधिवेशन जीत लिया बोलो तो चलेगा और जब कांशी कांशीराम साहब लगभग देढ घंटा बोले तो मैं जितने नेताओं का भासन सुने थे आरपी आई के बाबा साहब को तो नहीं सुन सका जितने लोगों के राजा ढाले नाम देव धसार के सुना और आरपी आई के लोगों को सुना था लेकिन कांशीराम साहब का जो व्य कर गया कि मुझे उसी समझे लग गया कि बाबा साब के बाद यह ही आद में कुछ काम करेगा और है और में 2 택व तो जीपर Science City बहुत साहब हें लो वह भाशन एतना संथ और बिल्कुल शांथ किसी को उन्हों ने गाली नहीं दिया किसी आगे क्यों न लिजा हूँ, मैं अपने को भी दोसी मानता हूँ, दुसरों को भी दोसी महिने leyता, लीकिन मैं भी दोसी हूँ, मैं क्यों नहीं लिजा सकता, वो भाशन, मुझे इतना अपिल हो गया, कि मैं अपने एक डाइरी में लिखा, कि जबसे दEखा तुझको, मैं ते जाते गया चुट्ट्या निकाल निकाल के जाते गया यह एक बात उनका प्रभाव कांशिराम साहब दिल की इतने बड़े थे एक बात भण्णारे में सभा थी मेरी लड़की उस्सम है जो अभी मेरे साथ में रहते है छोटी सुभास्री में चराम जिसको हम घर में निकी बोलते है वो दूसरी या तीसरी में थी तो कांशिराम साहब से गली से लेकि दिल्ली तक के लोग मुझे जानते थे कोई भी कांशिराम साहब के स्टेज पर मुझे इजाज़त मिलती थी मैं उनसे जाकर के मिल सकता था तो मेरे लड़की को दो-चार वाक्य मेने हिंदे में लिख दिया कि आज कांशिराम साहब की सबाब भंडारे में है महात्मा जोतिवा फुले ने जो कारवा चलाया था विचारों का उसको बाबा साहब ने आगे ले गया लेकिन उसी कारवा को कांशिराम साहब बहुत आग लिजा रहा है और लगता है कि ये कारवा समतावादी कारवा सफल हो जाएगा अब मेरे लड़की ने महात्मा जोतिवा फुले के अलावा कहिने के अलावा उसने फुले का आए वज़े महात्मा गांधी कई दिया तो मैं स्टेज पर था तो मैंने बोला रहे नहीं महात्मा फुली गांधी नहीं कांशिराम साब ने उस समय बोले कोई बात नहीं छोटी लड़की है गलती होती है और गांधी जी भी बहुत बड़े आदमी थे यह उनका बड़पन दिखाता है कई बार गांधी बल टिका किया उन्होंने लेकिन जब उनको सम्मान देने के बात आई त के दिल में बहुत समान था तो महापुर्शों का जो स्वभाव है वो इसी प्रकार से बड़पन वाला स्वभाव होता है अब आपने जो मिशन मोमेंट भी आपने उस समय बहुत करीब से देखा है तो कांशिराम सहाब के समय जिस प्रकार मिशन मोमेंट का रही जिस प्रका में और मैंने बहुजान नए कांशिराम की ललकार में भी मैंने कांशिराम साहब के बाद में जो कुछ हो रहा हूं उसके बारे में नाराजी वेक्त किया है जहां तक मैं समझता हूं बाबा साहब के बारे में बाद में जो हुआ दादा साहब गायकवाड के बारे में बड़ी अपेक्षाई थी लोगों की मेरी भी अपेक्षाई थी लेकिन दादा सावे का एक वार समाज को नेतरुत्व नहीं दे सके वैसे हमको यहां तक था कि कांशिराम साहब के साथ में मायावती जी रही और उनकी जमाने में तीन-चार बार वो मुख्यमंत्री बन गई उनके उनक कुछ उन्होंने किया कांशिराम साहब की हिम्मत थी लेकिन उनके जाने के बाद वो संहटन को आंदोलन को पार्टी को बहुत कुछ बढ़ावा नहीं दे सकी ऐसा क्यों हुआ इसलिए हुआ हम कुछ दिन पहले हमारे एक मित्र विनोध मोड़ धरेने के साथ में हम एक मोट से गुंदिया के लोग बचषग की लोग गए थे लखनओ में हम दो दूधिन ठहरे है तो हमने बोल है भाई गटलँ की कारता को करताहों के साथ में कजला हम लेले वीनोध में बताया कि सरकाय कैने कि suffer 8,8 तक लेते है और कि मिटिंगे लेते दो दो घंटी की वालग रहती है तो उन्होंने बोला तो लखनों में तक अगर कैडर क्यांप नहीं होते हैं तो कारवा कैसे बढ़ेगा कैडर क्यांप जो अंदोलन का मूलता स्त्रोथ था वही बंद हो गया आपको ऐसा लगता है कि नॉन पलिटिकल वर्ग भी चालू रहना चाहिए जिस प्रकार कैडर क्यांप होते थे जिस प्रकार लोगों को प्रशीक्षित किया जाता था लोगों को मुमेंट समझाई जाती थी बगाएदा बोर्ड पर समझाई जाती थी वो परंपरा चलती रहन चाहिए घंवी राज कारन चलना है तो यह तो वर्ली रात दिन चलना चाहिए आप आपने विचारो को जैसे के कांश्यराम के साहब के जमाने में जितने i port मिलते थे उसके जाने के बाद मैं उनी के कारण माया होती अपने बल पर सत्ताधरी बन गई अगर दूसरे कोई होते तो इसी कारवा को दूसरे प्रदेशों में ली जाते थे मायावति जब पहले बार मुख्यमंत्री बनी और जो अम्बेट कर जैनती उस समय हम लखनों में थे दो-चार दिन तो उस समय सहाब ने यह कहा था मायावति को आप मुख् मंत्री बनती है और वो अंध्रप्रदेश करनाटक और तामिनाड़ों में जाने के लिए पत्रकारिता की मोक नाएक बहिस्कुर्ट भारत जनता समता प्रबुद्ध भारत क्यों कि आम जो सोचते है सभा समयलनी एक स्थान में होंगे लेकिन आपके विचार दूर तक के जा में कर नड़ा भासा में अंध्रप्रदेश के भासा में अंग्रेजी में और यहां तक कि जब परड़ी के सापना हुई तो बहुजन नायक को तीन साल उन्हें ने दैनिक चलाया और उस 84 के 84 के बाद में जो मैंनी तो काम किया और मेरा श्री ऐसा रहा कि रात को हम प्रचार को जाते थे चार-पाच मास्तर तो चार-पाच मास्तर जाते हमारे साथ में दो-चार आते साइकलों से गुमते थे इस कारण 84 के उन्नी सव 84 के इलेक्षन में सबसे जादा अगर वोटिंग किसको हुए पहले पल तो सिर्फ चिमूर शेत्र से जो रमेर गजबे खड़े थे उन्हें 27,000 वोट मिले उनका किसी एक को अगर स्रेय देना हो तो वो सिर्फ वाईयर में श्राम है उसके कारण मज़े पैसा भी खर्च करना बड़ा जिल्ला परिशत में बदनाम भी हुआ ट्रांपर भी हुई मेरी आप सिखशक भी थे उसके बाद आपने इस मुशन मॉमेंट से भी बने रहे और कितावे भी लिखी तो किस प्रकार समस्याओं का सामना आपको करना पड़ा या फिर सब आसानी से हो गया देखिए कोई भी बात आसानी से नहीं होती मेडम समस्या यह आती है आप समस्या को समाधान सुलजाने के बारे में अगर सोचते हो तो आप समस्या को सुलजा सकते हो और अगर पहले ही आपने मान लिया कि बहुत बड़ी समस्या है मैं छोटा आदमी क्या करूँगा तो ऐसा नहीं होता हुदारन के तवर पर मैंने ये पुस्तक में लिखा है आपके पास में लाल्टे नहीं है कि आपके पास में टार्च नहीं है। आपके पास में चाराने आठाने वाली मेन बत्ती है तो अंधेरे में मेन बत्ती आपको दो कदम आगे दिखाएगे लेकिन दो कदम के बाद में फिर से मेन बत्ती दूसरे दो कदम दिखा सकती है तीसरे दो कदम दिखा सकती है तो आप सव कदम चल सकता है मेन बत्ती वही है छोटी सी है, लेकिन आपको चलना पड़ेगा, आपको चलना पड़ेगा, आपकी चलने का अगर मादा होगा, तो आप बहुत कुछ चल सकते हैं, क्या कांशिराम साब के जमाने में किसी को लगता था कि बाबा साब का एक कारवा आस्मान तक चली जाएगा, वो तो पहले अके यारमेश्रम बोलता हूँ कि मैं जब कानविंसिंग मिटिंग लेने की चला, तो मेरे साथ में सिरफ लाखान दूर में एक टीचर से माने करके, वो चलते थे, अमेटकरी चड़वडी सद्धमा के संगाती, मराठी में उसमें उनका वेक्तित्व दिया है, बहुत सिद्य जब DS4 बनी थी, तो उस समय चंदा कामड़ी भाशन करती थी, विनोद उसका नाम भुल रहा हूँ, बहुत उचापूरा लड़का था, मस्त गाने गाता था, DS4 के पाच्छे लोग, उसमें एक नरेन सेंडे करके था, पालिटिकने का प्रफेसर था, ये गावगाव जाते एक धोल मड़ावी नाम का छोकरा धोल बजाता था, माइक भी था और एक बाइद कर वहां से जीप करके आई तनाखपूर से, जागरूती जद्था, उसमें पेंटिंग जद्था भी रहता था, ऐसे 10-12 लोगों को हम 2-4 दिन घुमाएं, उस समय मैं लाखांदूर में था, लाखांदूर के एरिया में घुमाएं, और जब जाने के बाद हुई पूरे जिले में घुमने के लिए, तो मैं तयार हुआ था, लेकिन माने सर ने बोला, पहले से तुम बतनाम हो, सस्पेंट हो जाओगे, बरखास हो जाओगे, तो तुमारे यवज मैं मैं पाच्छी दि इन की छुटी ने लगते किसी के लिए, माने सर ने वाईयर मेशराम के लिए पूरे हपते की छुटी लिए, उन्होंने तो यहां गोला जादा से जादा मेरा पकर काटेंगे, तो ऐसे लोग जब मिलते ही किसी मीशन को, तो मीशन कामयाब होता है, वो मीशन कांशिराम माने में लोग कामयाब थे, मिलते थे, लेकिन ये दुरुभाग्य है कि मायावति ना पेपर बढ़ा सकी, हम तो सोचते थे कि ये जब मुख्यमंत्री बनी, तो जो पाक्षी खाए, जो सापता ही खाए, वोई दनिक बन जाए, लेकिन ये वहा उल्टा, जहां तक उनके करी करते मुझे पुछते हैं कि पेपर को बंद कर दिये, पेपर को बंद कर दिये, वह लालू मुलायों के पेपर नहीं, फिर भी वह चून के आते हैं, अब भाशन एक तरफी था, उस समय तो में कुछ नहीं कही सकता था, लेकिन जिस सेंटर हाटेल में ठहरे थे, और दूसरे यहां तक बोलाएं कि जिस मूमेंट में अगर पेपर नहीं होता, तो बिना पंख के जो पक्सी होता है, उसके आलत वाश्यों होजाती है, तुम जो कहोगे, प्रसारीत कैसे करोगे, प्रसारित कैसे करोगे, आज का माधिन पेपर है, तीवी तक है रआ अपने हाथ में नही तुमने तो उल्टा डुबा दिए दुबा दिए हम तो यहां तक कहेंगे मैंने तो यहां तक यह बोलना नहीं चाहिए यह पुस्तक में इंडाइरेक्ट लिए लिखा है मैंने कैसा लिखा है यह यहां पर बोलना जरा अच्छी बात नहीं है आपको मैं तो फिर मैं यह जाना चाहूंगी कि उम्र के आप इस पड़ाओं में है तो क्या अभी भी आप लिखान कर रहे हैं लिखना चालू है जारी है तो अपकमिंग में क्या किताब आ रहे हैं हाँ अभी मैंने कांशिराम सहाब पर आट-दस पुस्तके लिखी हैं संथागार में जहां मेरी पुस्तके वि द्वान है येक थे कांशिराम इस हिंदी पुस्तका विमोचन जो उपसचिव है हमारे बंबई में मंत्राले में उमेस नागदेवे उनके हाथ से हुनी थी वो आये थे नागदेवे साहब मेरी पुस्तके विमोचन के लिए तो उन्होंने जाहिर साथ से कहा कि आपके लेख मैंने ये बात तो हसके टाल दिया लेकिन मेरा जनम दिन 24 अक्टोबर दोहजार वनीस को था ग्रैंट सिता होटल में मैं तो इसके विरोध में हूँ अपना जनम दिन मनाने के लेकिन मेरा बेटा बेटी ने वहां मनाए और संतागार के बहुत एक लोगों को बुलाए तो व बाबा साब का बहुत साहित ने मेरे पास में है लेकिन जब डियर्स पॉर कांशिराम साब को देखा और वो देखा 16 अगर्ष 1921 को उस समय से ये पुस्तके पड़ी मैंने रख दिया और रोज रोज निर निराले गाव में जाने लगा प्रचार प्रसार के लिए लेकिन अब ऐसा लगने लगा कि मैं बाबा साब का भौतिक चरीतर लिखा कैसे दिखते थे कैसे बोलते थे लेकिन उनके जो विचार धारा थी वो विचार धारा पर भी इतनी बड़ी पुस्तक हो सकती है ऐसा मेरा मानना है मतलब आने वाले समय में तथागत गौतम बुद्ध और संदेश ये देना चाहूंगा कांशिराम साहब के ही वाक्य में मैं ये संदेश देना चाहता हूं आपको बुद्ध की विचार धारा फुले की विचार धारा शाहुमाराज की विचार धारा डाक्टर बावा साहब आमेटकर की विचार धारा कांशिराम साहब की विचार ध तो राद दिन काम करना पड़ेगा, उन्ही के सब्दों में दिल में सही तमना है, तो रास्ती निकलाते है, नहीं तो फिर बाहनी नजर आते है, तो यही मेरा संदेश है, राद दिन काम करो, विशंता बादी अगर लोग एसस भी होए, हम क्यों नहीं हो सकते, हमने खुद का चिंतन करना चाहिए। मुझे तो निर निराले गाउ में जाता था ना अपने से 17 जी बिशाने से काम करते थे हम दो चार साथे। तो उसके बाद में लोगों ने दूसरे गाउ में बुलाना चालू कर दिया। यहां तक कि मुझे बिस लोगो ने भी बुलाया। एक उधारन बताता हूँ, लाखनी जैसा बड़ा गाव, जो के आरे सेट का गड़ा है, उसमें चुटे करके पठवारी थे, वो रिटायर हो गए थे उध समय, उध समय उनके घर में जो सभाव हुई, तो यसी, शिरफ मही था और मेरे को जिसने ले गए, वो हुमने करके मास् था, वो प्रोफेसर है अभी, उसने ले गया, लेकिन उसके घर में सव दो सव आदमियों में, दो सिरफ हम यसी के आने महारिया बहुत थे, बाकि सव लिडिज या सव जेन्स पुरी वो भी सिके थे, और उन्होंने यहां तक बोला, जब मेरा बोलना दो घंटे का खतम समय निकालना चाहिए, हम बोलेंगे, तो समय निकालके हमको जाना है, अपने थोड़ा सा त्रास सरन करना है, तो करना पड़ेगा ना, जहां तक मैंने यहां तक पढ़ा है कांशिराम साब के बारे में, तो उन्होंने तो यह मिशन में दो दो तिन तिन दिन खाना नहीं खा के इसलो ना होगा और काशी रहाम साहब नी जो राष्टा दिखाया उससे, अगर हम जाते हैं तो कैम्याब बन सकते हैं। इतना जरूर कहें कि गलत विश्वेटारत के लोग अगर काम्याब हो. काम्याब हो सकते थे तो सही उन्होंने कई किताबें उन्होंने लिखी है और आने वाले समय में वो और भी लिखना उनका जारी है उनका कहना यह है कि मिशन मुमेंट को आगे बढ़ाने के लिए कितनी भी कठीनाई आई लेकिन आपको काम करना बहुत जरूरी है अगर इस देश के अंदर समानता की विच विचारधारा अन्याय वाले विचारधारा भेदभाव वाले विचारधारा अगर सफल हो सकती है तो हम तो समता मुलक काम करते हैं समता मुलक विचारधारा को लेकर काम करते हैं हम अमबेटकरवाद को सफल कर सकते हैं बशरते आपको काम करने की जरूरत है और यहां पर आ कर आप क्या सोचते हैं आपका क्या ख्याल है कमेंट करके जरूर बताएं बने रहे दर्थिंग पर जै भीम जै भाराण